आप सभी को मेरा प्यार भरा नमस्कार। मैं सोनिया चौधरी और आप देख रहे हैं मेरे साथ ओम प्रोपटेक प्राइवेट लिमिटेड का यूट्यूब चैनल। तो साथियों, सबसे पहले तो आपका तहे दिल से बहुत बहुत धन्यवाद, बहुत बहुत शुक्रिया। आज साल का अंतिम दिन है इकतीस दिसंबर और कल से एक नया साल शुरू होने जा रहा है। तो आपका धन्यवाद और आपका शुक्रिया बहुत पहले बनता है, क्योंकि आप लोगों ने जो अपना आशीर्वाद हम पर दिखाया है उसकी वजह से एक नई पहचान हमें मिली है, एक नया मुकाम हमें मिला है। तो आपका तहे दिल से बहुत बहुत धन्यवाद और बहुत बहुत शुक्रिया। प्रभु से प्रार्थना कि आप सभी स्वस्थ रहें और खुश रहें। ढेरों सारी शुभकामनाएं सभी के लिए नए साल आने की। बाकी जिन भी लोगों ने हमसे जुड़कर इन्वेस्ट किया है और जो भी यहाँ पर यमुना में किसी से भी जुड़कर जिन्होंने इन्वेस्ट किया है अपने एक ड्रीम को फुलफिल करने के लिए, प्रभु से यही प्रार्थना करेंगे कि उनके सारे सपने पूरे हों, जो भी उनके मन में है या जो भी सोचकर उन्होंने यहाँ पर अपना पैसा इन्वेस्ट किया है। बाकी आज मैं एक नई अपडेट के साथ हाजिर हूँ, एक नए सेक्टर के साथ हाजिर हूँ। बात करेंगे आज हम सेक्टर 25 की। सेक्टर 25 में 7% kisan quota Registerd प्लॉट। अभी केवल एक ही ऐसा सेक्टर है जिसमें अभी kisan quota के प्लॉट रजिस्टर्ड होने लगे हैं यमुना प्राधिकरण में। ग्रेटर नोएडा में तो आपको रजिस्टर्ड ही प्लॉट मिलेंगे मोस्टली सारे ही जिनकी रजिस्ट्री हो गई है, लेकिन जो यमुना में है, यमुना में अभी शुरुआत है सात परसेंट kisan quota प्लॉट की, तो अभी सेक्टर 25 इसमें रजिस्टर्ड हो चुका है। बहुत सारे लोगों की क्वेरी होती है, क्वेश्चंस होते हैं कि मैम रजिस्टर्ड प्लॉट चाहिए, वो भी हमें यमुना के सेक्टर 25 में। बहुत सारे लोग पूछते भी हैं कि मैम क्या फ्यूचर है अगर हम यहाँ पर इन्वेस्टमेंट करते हैं। फ्यूचर बहुत अच्छा है, ये हमें बताने की ज़रूरत नहीं है, आप लगातार देख भी रहे हैं चीज़ों को। 2024 एक अलग और पहचान बनाने के लिए यमुना प्राधिकरण को एक बहुत सारी चीज़ें, बहुत सारी सौगात हमारे लिए लेकर आ रहा है। वैसे तो दो सालों से हम भरमार देख ही रहे हैं यमुना प्राधिकरण में कि किस तरीके से डेवलपमेंट चल रहा है, किस तरीके से प्रोजेक्ट आ रहे हैं और किस तरीके से यहाँ पर प्लानिंग चल रही है। वहीं 2024 में भी नोएडा इंटरनेशनल एयरपोर्ट की शुरुआत बहुत सारी कनेक्टिविटी से जोड़ा जा रहा है एयरपोर्ट को। फिल्म सिटी का 5 जनवरी को टेंडर ओपन होगा, वो भी एक अच्छी सकारात्मक खबर हमारे लिए लेकर आएगा। तो सबसे पहले डाल लेते हैं एक बार स्क्रीन पर नजर। Yamuna authority plots 7% kisan quota Registerd sector 25, जो कि स्पोर्ट्स सिटी के बिल्कुल नजदीक है। और यमुना एक्सप्रेसवे अगर आप जाएंगे टूवर्ड्स आगरा Yamuna Expressway से, तो आपको ये राइट साइड में पड़ेगा। अच्छा सेक्टर है, छोटी इन्वेंट्री भी आपको मिल जाएंगी, करीब करीब 130 मीटर आपको इन्वेंट्री यहाँ पर मिल जाएगी। सबसे छोटी जो इन्वेंट्री है, छोटे साइज मुश्किल होते हैं निकलने, लेकिन अवेलेबल है फिलहाल अभी इन्वेंट्री। 130 मीटर, 450 मीटर, 440 मीटर, फिर बड़ी इन्वेंट्री तो आप कितनी भी यहाँ पर ले लीजिएगा। तो आज लेआउट से मैं आपको समझाऊंगी, इसमें डिफरेंट डिफरेंट ब्लॉक है, मिनिमम रोड 12 मीटर है और आपको जो प्लॉट मिलेगा वो रजिस्टर्ड होकर ही मिलेगा।
यहाँ के सर्कल रेट की बात कर लें तो साथियों 7500 यहाँ का सर्कल रेट है, जिससे आपकी वाइट वैल्यू जाती है, लेकिन डिपेंड ऑन पार्टी की वो वाइट वैल्यू ज़्यादा भी कभी-कभी ले लेते हैं, लेकिन जो एक सर्कल रेट है जिस पर आपकी रजिस्ट्री होगी वो 7500 है। तो ये देख लेते हैं सेक्टर 25 का ये लेआउट है, डिफरेंट डिफरेंट इसमें ब्लॉक हैं, ए ब्लॉक है, बी ब्लॉक है, सी ब्लॉक है, डी ई एफ जी और एच ब्लॉक भी इसमें है। 120 मीटर का ये रोड, 120 मीटर से डायरेक्ट इसमें एंट्री है और सबसे ब्लॉक पहला ब्लॉक एच पड़ता है, उसके बाद A B C D E F G, सारे ही ब्लॉक अच्छे हैं। एक बहुत अच्छी कनेक्टिविटी दी है, बेहद अच्छी कनेक्टिविटी है, ज़्यादा दूर की डिस्टेंस पर नहीं है Yamuna Expressway से, बिल्कुल नज़दीक जेपी स्पोर्ट्स सिटी आपके आ जाती है। और सबसे बड़ी चीज़, अब स्पोर्ट्स सिटी भी ऐसी नहीं, मोटो जीपी रेस शुरू हो चुकी हैं। अब आगामी जितने भी साल हैं या जितना भी समय है वो एक अच्छी अच्छी चीज़ें ही यहाँ पर लेकर आएगा। सबसे छोटा साइज जो होता है आपका, शुरुआत तो यहाँ पर 60 मीटर 90 मीटर से हो जाती है, लेकिन इन्वेंट्री अभी जो है वो 100 मीटर प्लस ही आपको मिलेंगी। उससे बड़ा आप कितना भी साइज ले सकते हैं, 2500 मीटर तक भी इन्वेंट्री अवेलेबल होती है इसमें। सेमी कमर्शियल प्लॉट होते हैं। मैं आपको 6% kisan quota में भी ये ब्रीफ करती हूँ कि ये सेमी कमर्शियल प्लॉट होते हैं। बहुत सारे लोग कहते हैं कि ऐसा नहीं है मैम, 12 मीटर रोड पे कमर्शियल नहीं कर सकते, तो ऐसा कुछ भी नहीं है। लोग इन्हें सेमी कमर्शियल पर्पज से ही यूज़ करते हैं। 50% आप रेजिडेंशियल, 50% आप कमर्शियल इन्हें यूज़ कर सकते हैं। अगर आपका मन है कि आप इसे पूरा ही कमर्शियल यूज़ करना चाहते हैं तो एक नॉमिनल चार्जेस आपको देने होते हैं, उसके बाद इस प्रॉपर्टी को आप पूरा ही कमर्शियल यूज़ भी कर सकते हैं। आने वाला फ्यूचर है इनका, क्योंकि रेजिडेंशियल तो एक रहने का है ही है, लेकिन जो सेमी कमर्शियल या कमर्शियल की प्रॉपर्टी की हम बात करें तो उसकी एक अलग ही वैल्यू होती है अपने आप में। रोड की मैंने आपको बात बता दी, 12 मीटर रोड है, डिफरेंट डिफरेंट पार्क भी आपको मिलेंगे, हर चीज़ की फैसिलिटी, हर चीज़ की सुविधा आपको यहाँ पर मिल जाएगी। छोटा साइज भी अवेलेबल है। ज़्यादा जानकारी चाहिए, कोई क्वेश्चन है पेपर से रिलेटेड, क्या इसके डॉक्यूमेंट्स हैं या क्या इसका प्रोसेस है, अगर वो समझना है तो आप हमसे जुड़ सकते हो। नंबर हमने हमेशा मेंशन है स्क्रीन पर, तो स्क्रीन पर आप एक बार देख भी सकते हैं, eight five one zero eight zero one eight zero one nine eight double zero five double zero seven double zero. अच्छा समय है इन्वेस्टमेंट करने का। जनवरी में रेट बढ़ने की ओर नज़र आएगा। एक अच्छा समय है, यहाँ पर आप अपना जो भी पैसा, जो भी इन्वेस्टमेंट करना चाहते हैं तो कर सकते हैं। कहीं भी greaternoida के 6% सेमी कमर्शियल प्लॉट बेस्ट हैं। यमुना में रेजिडेंस भी आप ले सकते हैं, एग्रीकल्चर लैंड में भी आप जा सकते हैं, kisan quota के प्लॉट में भी जा सकते हैं। वहां पर अभी आने वाला भविष्य है, तो आने वाले फ्यूचर में तो आप इन्वेस्टमेंट करें तो एक अच्छा एप्रिसिएशन आपको मिलेगा ही मिलेगा।
तो प्रभु से यही प्रार्थना करते हैं 2024 में जिन भी लोगों के सपने हैं वो पूरे हों और जो भी यहाँ पर प्लानिंग आने वाली है, जो भी यहाँ पर प्रोजेक्ट्स आने वाले हैं, उनसे जुड़े भी सारी जो चीज़ें हैं वो हमें पूरी होती हुई नजर आए। वहीं बहुत सारे लोगों का ये कि मैम आपने पॉट टैक्सी का नहीं बताया, पॉट टैक्सी की डीपीआर या उसका क्या है, तो अभी पॉट टैक्सी और मेट्रो दोनों के बीच में दुविधा चल रही है, क्योंकि जब तक शहर नहीं बसेगा तो पॉट टैक्सी का प्रॉपर यूज नहीं हो पाएगा और जो प्रोजेक्ट है वो लॉस में चला जाएगा। तो बहुत सारी चीज़ों को प्लानिंग करके, सारी चीज़ों को देखकर, सर्च कर कर तब उन चीज़ों पर काम किया जा रहा है और तब उसकी शुरुआत होगी, क्योंकि अगर शहर नहीं बसेगा तो पॉट टैक्सी कहाँ से चलेगी? जब पॉट टैक्सी नहीं चलेगी तो जो प्रोजेक्ट है वो लॉस में आ जाएगा, घाटे में आ जाएगा। तो सिर्फ कहने से ही चीज़ें नहीं होंगी, पहले सारी चीज़ों को सोचा जाता है, विचारा जाता है, तब उस पर सारी चीज़ें प्लानिंग और प्रोसेसिंग होकर आगे बढ़ती हैं। फिर मिलूंगी नई खबर के साथ, नई अपडेट के साथ। ढेरों सारी शुभकामनाएं आपको अग्रिम नए साल की 2024 की। आपसे आज्ञा मांगती हूँ, अनुमति लेती हूँ और फिर मिलूंगी नई अपडेट के साथ, नई खबर के साथ। आपका दिल से बहुत बहुत धन्यवाद और बहुत बहुत स्नेह और आपका आशीर्वाद हम पर ऐसे ही बना रहे। जय हिंद, जय भारत।